Hello everyone, welcome back to the class. सभी स्टूडेंट का स्वागत है। आज हो चुकी है 20 मार्च। 20 मार्च की current affairs की क्लास में welcome है बैक सभी स्टूडेंट्स को। Good morning Harsh, good morning, welcome back. Veerappan, good morning, welcome back to the class. सभी स्टूडेंट्स का स्वागत है। चलिए तो जो है वो क्लास को शुरू करते हैं। और आज जो है वो इंफॉर्मेशन जैसा आप लोगों को ध्यान है तो बैच चल रहा है, आठ मार्च से चालू हुआ था। हालांकि बहुत ज़्यादा क्लासेस इसमें कवर नहीं हुई हैं, तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो अभी एंशिएंट हिस्ट्री यानी कि प्राचीन भारत का इतिहास इसमें चल रहा है। नोट्स में हिंदी इंग्लिश दोनों में प्रोवाइड करवा रहा हूँ और प्रिंटेड नोट्स हैं, यानी कि उसके अंदर जो है वो प्रिंटेड में आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। हिंदी इंग्लिश के अंदर लगभग सारे टॉपिक्स जो है वो कवर कर रहे हैं और एग्जाम्स के हिसाब से इंपॉर्टेंट है। ज्वाइन कर सकते हैं power mind institute online app के थ्रू। चलिए तो इसके अंदर जो है वो daily current affairs की क्लास में पहला क्वेश्चन है आज, बताइए प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद जो है हमारे, है ना, राष्ट्रपति, प्रेसिडेंट, स्पेलिंग में गलती हो गई, प्रेसिडेंट हो गया है ना, president will inaugurate super speciality hospital in which place. राष्ट्रपति किस स्थान पर एक सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल का उद्घाटन करेंगे? ये जो है वो राष्ट्रपति द्वारा किया जाएगा और राष्ट्रपति द्वारा किया जाएगा तो थोड़ा सा ऐसे ही न्यूज़ में चल रहा था कि भाई राष्ट्रपति जो है वो कहाँ पे जाकर जो है वो सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल का या कहाँ के दौरे पर रहेंगे, कुछ भी मान लो यार, आप लोगों को तो आंसर करना है कि राष्ट्रपति द्वारा कौन सी जगह पर जो है वो एक सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल का उद्घाटन किया जाने वाला है। गुड मॉर्निंग राकेश, सुनील, सभी स्टूडेंट्स का स्वागत है, welcome back to the class. तो राष्ट्रपति जो है वो उड़ीसा के दौरे पर हैं और उड़ीसा के अंदर जो है वो कौन सी जगह पर करेंगे? ये करेंगे राउरकेला में, ठीक है। राउरकेला उड़ीसा के अंदर जो है वो मुख्य तौर से जो राउरकेला स्टील प्लांट है, ठीक है, कहाँ पर? राउरकेला स्टील प्लांट के अंदर जो है वो एक स्पेशल हॉस्पिटल शुरू करेंगे और ये रामनाथ कोविंद जो राष्ट्रपति हैं वो कर रहे हैं, तो इस वजह से ये थोड़ा सा न्यूज़ में आ गया, हालांकि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ नहीं है, ठीक है, तो देख लेना अकॉर्डिंगली, इसको बहुत रट्टा मारने की भी ज़रूरत नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं। बताइए Gram Ujala Yojana scheme is launch in which of the following places. Gram Ujala Yojana निम्नलिखित में से किस स्थान पर शुरू की गई है? देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है, जरूरी, ये गवर्नमेंट स्कीम है ना, तो गवर्नमेंट स्कीम के जो क्वेश्चन रहते हैं ना वो तो हमारे लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे, तो हमें गवर्नमेंट स्कीम पे जरूर ध्यान देने की जरूरत है। सभी स्टूडेंट्स को याद होनी चाहिए गवर्नमेंट स्कीम जो भी गवर्नमेंट रिसेंट में लॉन्च कर रही हो, सबको तो खास तौर से ध्यान देने की जरूरत है। तो ये कौन सी योजना है? ये है ग्राम उजाला योजना। देखो उज्ज्वला योजना तो आपको ध्यान है, एलपीजी सिलेंडर, गैस कनेक्टिविटी वगैरह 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 हो गया है ना। अब ये क्या आ गया, ग्राम उजाला योजना। अब ये है तो पूरे भारत के लिए, खास तौर से पूरे ग्रामीण इलाकों के लिए है और इस योजना के अंदर उजाला जैसे समझ में आ गया होगा, रोशनी करने की बात हो रही है, तो कहां से शुरू किया है इसको, किस जगह से शुरू किया है?
ये आपको ध्यान रखना पड़ेगा क्योंकि कई बार ये एग्जाम में आ ही जाता है कि यार इस स्कीम को कहाँ से लॉन्च किया, किस जगह से शुरू किया। तो ये शुरू कहाँ से की गई है? ये शुरू की गई है बिहार के अंदर से। ये इसका आंसर होगा बिहार के अंदर से शुरू की गई है। और ये ग्राम उजाला योजना है किससे जुड़ी हुई? तो ध्यान रखना है आपको, ये एलईडी बल्ब जो है वो वितरित करने के लिए है भैया। किससे जुड़ी हुई है? एलईडी बल्ब देंगे, है ना, दस रुपए में एलईडी बल्ब दे रहे हैं, तो इसलिए है ये, और ग्रामीण क्षेत्रों के लिए है। Power minister Shri R K Singh launch Gram Ujala in Ara, Bihar. LEDs will be available for rupees 10 each for each rural household in exchange for working condition old incandescent lamps. यानी कि एक तरीके से जो बत्ती वाले बल्ब होते हैं ना, या लैंप होते हैं ना, उनको बदलने पर जो है वो, अ, दस रुपए में बदलने पर दे रहे हैं एलईडी लाइट। विद्युत मंत्री श्री आर के सिंह, ये नाम भी इंपॉर्टेंट रहेगा। और बिहार के आरा में ग्राम उजाला कार्यक्रम के की शुरुआत की और कार्यशील पुराने तापदीप्त बल्बों के बदले प्रत्येक ग्रामीण परिवार के लिए केवल दस रुपए में एलईडी बल्ब उपलब्ध होंगे। ये बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। तो जैसे भी जो भी रूरल अपलिफ्टमेंट की स्कीम चल रही है अभी गवर्नमेंट की, उन सबको ध्यान रखना आपको, खास तौर से जैसे कहाँ से लॉन्च हुए वगैरह ये क्वेश्चन आते ही हैं। तो ये कहाँ से हुई है? ये आरा बिहार से हुई है। कौन सी योजना है? यह है ग्राम उजाला। तो ग्राम उजाला योजना गाँव में एलईडी बल्ब के लिए है, याद रखें। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। क्वेश्चन है, बताइए what is Milan two T seen in news recently. हाल ही में समाचार में देखी गई मिलान टू टी क्या है? सैटेलाइट लॉन्चर है, एंटी टैंक मिसाइल है, पैरासाइट परजीवी है या सुपर कंप्यूटर है? ये जो हाल ही में खबरों में आ रहा है मिलान टू टी, ये क्या है? What is Milan two T? देखिए मिलान टू टी जो है नाम से थोड़ा सा अजीब लग सकता है, बट इसका आंसर जो है वो बहुत ही सिंपल है और बहुत इंपॉर्टेंट भी है। मेक इन इंडिया के अंतर्गत ये जो है भारत के ही अंदर बनी हुई क्या है? एंटी टैंक मिसाइल है। B is the right answer. ये क्या है? एंटी टैंक मिसाइल है भैया, एंटी टैंक मिसाइल है और ये डीआरडीओ ने विकसित नहीं की है। खास बात है, यहाँ पर ध्यान रख लीजिएगा। ये जो है वो भारत डायनामिक्स लिमिटेड के साथ में एक समझौता हुआ है, ये याद रखना है आपको। Acquisition wing of Ministry of Defence signed a contract with Defence Public Sector Undertaking, यानी कि एक तरीके की डिफेंस कंपनी है भारत सरकार की, पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग पीएसयू जहां गया मतलब भारत सरकार की कंपनी। क्या नाम है? भारत डायनेमिक लिमिटेड बीडीएल, इनके साथ में समझौता किया है, ठीक है। किसका? 4960 Milan T two T anti tank guided missile to Indian Army at the cost of ग्यारह करोड़ रुपए। रक्षा मंत्रालय की अधिग्रहण विंग ने ग्यारह सौ अट्ठासी करोड़ रुपए की लागत से भारतीय सेना को 4960 Milan two T anti tank missile guided missile system की आपूर्ति के लिए रक्षा क्षेत्र के सार्वजनिक उपक्रम भारत डायनेमिक्स लिमिटेड बीडीएल, ये याद रखना है किससे किया है, बीडीएल से किया है। ये क्वेश्चन भी आ सकता है, तो बीडीएल से किया है ये बात याद रखनी है। भारत डायनेमिक लिमिटेड के साथ में किया है ये याद रखना है आपको, ठीक है। सार्वजनिक क्षेत्र का उपक्रम भारत डायनेमिक लिमिटेड, इसका नाम याद रखना है। इसके साथ में एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। चलिए इसी के साथ में आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। अगला क्वेश्चन हमारे साथ में बताइए, Lloyd James Austin three who is an official visit to India, he is the defence minister of which country? Lloyd James Austin three जो भारत की आधिकारिक यात्रा पर हैं, वे किस देश के रक्षा मंत्री रहे हैं या फिर किस देश के वर्तमान में रक्षा मंत्री हैं? इन्होंने कल जो है वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात भी करी और जो है वो और भी अन्य रक्षा मामलों पर जो है वो बातचीत जो है वो इनके साथ में हो रही है भारत के साथ में। खास तौर से आप लोगों को ध्यान होना चाहिए, अभी हाल ही के अंदर अफगानिस्तान वगैरह के क्षेत्र में जिस तरीके की स्थिति बन रही है, तालिबान के साथ में अमेरिका के कुछ समझ, तो आंसर क्या होगा? बिल्कुल अमेरिका होगा। तो कुछ संबंध जो है वो सुधरते हुए दिख रहे हैं और अमेरिका ने पहले तो फैसला किया था कि वो अपने सारे सैनिकों को अफगानिस्तान से निकाल लेंगे, बट तालिबान के आतंकवादी हमलों को बढ़ता हुआ देखते हुए अभी शायद तक इस प्लान को थोड़ा सा आगे सरका दिया है। ये अमेरिका चाह रहा है कि किसी तरीके से अफगानिस्तान में अमेरिका की जगह जो फोर्सेस वगैरह हैं वो किसी तरीके से भारत वगैरह ये जो आसपास के देश है ना, अगर ये किस तरीके से उसमें कूदते हैं या फिर उसमें शामिल हो जाते हैं तो अमेरिका का लोड कम हो जाएगा और अमेरिका वाले अपने सैनिकों को वहां से निकाल लेंगे। तो अभी एक रशिया में मॉस्को में भी एक डायलॉग चल रहा है जिसके अंदर भारत को निमंत्रित किया गया, चीन को निमंत्रित किया गया, पाकिस्तान को, अफगानिस्तान को, इन सबको किया गया है कि अफगानिस्तान में शांति किस तरीके से बहाल की जा सकती है। उसमें तालिबान ने भी हिस्सा लिया। तालिबान एक संगठन है जो कि अफगानिस्तान के अंदर जो है वो कबीला, कबीलाई और एक कट्टरपंथी इस्लामिक संगठन है जिनका मुख्य उद्देश्य अफगानिस्तान की सरकार को हटाना और वहां पे तालिबान की सरकार को स्थापित करना है। भारत सरकार के अफगानिस्तान की सरकार के साथ अच्छे संबंध रहे हैं, सीधी सी बात है। हमने बहुत सारा पैसा भी अफगानिस्तान में निवेश किया है। इन सब चीज़ों को लेके भारत को चिंता भी है कि हमारा पैसा जो है वो डूब भी सकता है। और दूसरा, पाकिस्तान के बगल में अफगानिस्तान जो है भारत के लिए एक मध्य एशिया में एक बहुत इंपॉर्टेंट देश जो है वो बनता है। इन सब कारणों की वजह से भारत के लिए अफगानिस्तान इंपॉर्टेंट है। और ये जो है रक्षा मंत्री जो अमरीकी आए हैं भारत, इनका एक उद्देश्य ये भी है, भारत के साथ में जो बाइडन की जब से सरकार बनी है तो पहला एक तरीके से कोई भी अधिकारी वहां से आया है, तो ये इंपॉर्टेंट है। दूसरी चीज ये कि भाई अफगानिस्तान के अंदर जो शांति प्रक्रिया चलेगी उसमें भारत का क्या योगदान हो सकता है, भारत किस तरीके से अमेरिका की सहायता कर सकता है वगैरह, इस मामले पे भी चर्चा जो है वो इसमें होनी है। हालांकि हमें इतना ज़्यादा डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है, हमें उस पर पीएचडी तो करनी नहीं है। क्या ध्यान रखना है हमें, क्या ध्यान रखना है हमें, याद रखना है भैया ये जो आदमी है लॉयड जेम्स ऑस्टिन थ्री, ये कहाँ के हैं, अमेरिका के रक्षा मंत्री हैं, ठीक है, डिफेंस सेक्रेटरी ऑफ यूएसए हैं। Very nice, A is the right answer, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं।
तो ये जो है उससे पहले देख लेते हैं, फोटो है भैया, देखो ये मीटिंग हुई है बहुत अच्छी, इससे ज़्यादा अपने को मतलब नहीं है, फोटो देख ली, खुश हो जाइए। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, digital green certificate are recently issued by which of the following organisation. Digital green प्रमाण पत्र हाल ही में किस निम्नलिखित में से किस संगठन द्वारा, निम्नलिखित में से हाल ही में निम्नलिखित में से किस संगठन द्वारा जारी किया गया है? डिजिटल ग्रीन सर्टिफिकेट क्या होता है आपको मुझे ये भी बताना है। डिजिटल ग्रीन प्रमाण पत्र या सर्टिफिकेट क्या होता है ये भी आपको अगर पता है तो मुझे कमेंट में लिख के बताइए, ठीक है। अगर आपको ये पता है कि डिजिटल ग्रीन प्रमाण पत्र या सर्टिफिकेट क्या होता है, देखो मेरे को तो आपको इन्फॉर्मेशन देनी ही है। डिजिटल ग्रीन प्रमाण पत्र किस संगठन ने जारी किया है इस पर भी चर्चा करेंगे। पहले संगठन देख लेते हैं। नाटो यानी कि नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन, मैंने पहले बताया था एक सैन्य संगठन है, सैन्य संस्था है जो कि उत्तरी अटलांटिक महासागर के दोनों तरफ जो देश हैं उनसे मिलकर बनी हुई है। दूसरी तरफ है आपके पास में यूरोपियन यूनियन, यूरोपीय संघ, आप लोगों को ध्यान है 27 देशों का एक संगठन है। अगला संगठन है आसियान। आसियान जो है वो उत्तर पूर्व, सॉरी दक्षिण पूर्व एशियाई देशों का समूह है। और फिर है सार्क जो कि दक्षिण एशिया यानी कि भारत और आस पड़ोस के देशों का समूह है। तो किन्होंने जो है वो ये नया एक सर्टिफिकेशन लॉन्च किया जिसका क्या नाम दिया गया, डिजिटल ग्रीन सर्टिफिकेशन यानी कि डिजिटल ग्रीन प्रमाण पत्र। ये किया यूरोपियन यूनियन यानी कि यूरोपीय संघ ने। जैसा मैं कह रहा था ये किससे जुड़ा हुआ है, तो याद रखिएगा ये किससे जुड़ा हुआ है, डिजिटल ग्रीन प्रमाण पत्र कोविड से जुड़ा हुआ है। अगर कोई आदमी जिसे डिजिटल ग्रीन प्रमाण पत्र मिल गया है तो वो एक तरीके से डिजिटल पासपोर्ट है, या फिर जिसको इम्यूनिटी पासपोर्ट भी बोल रहे हैं कई लोग। इम्यूनिटी पासपोर्ट यानी कि कई लोग जो है वो ये मान रहे हैं कि अगर किसी को क्या हो चुका है, कोविड से इम्यूनिटी हो गई है, उसने टीका लगवा लिया है, ठीक है, उसने अगर टीका लगवा लिया है या फिर उसको कोविड हो चुका हो, पहले वो ठीक हो चुका है कोविड से, ठीक है, तो किसी भी स्थिति के अंदर ठीक हो चुका हो, तो ऐसे आदमी को यूरोपीय संघ में घूमने की अनुमति मिल जाएगी, ठीक है, ट्रैवल के लिए किया गया। बिल्कुल सही बता रहे हैं स्टूडेंट्स, यूरोपियन संघ के अंदर, ठीक है। तो ये जानकारी क्या है भैया, ये है the European Commission has unveiled a digital green certificate that could allow European Union citizens who have been vaccinated, tested negative or recovered from COVID-19 to travel more freely within the bloc. यूरोपीय आयोग ने एक डिजिटल ग्रीन सर्टिफिकेट का अनावरण किया है जो यूरोपीय संघ के उन नागरिकों को अनुमति दे सकता है जिनका कोविड नाइनटीन से टीकाकरण परीक्षण में नकारात्मक रिपोर्ट आई हो या इलाज किया गया हो, जो संघ के भीतर अधिक स्वतंत्र रूप से यात्रा कर सकेंगे। तो यात्रा करने के लिए किन्होंने जारी किया? यूरोपियन यूनियन ने जारी, जारी कर दिया ग्रीन सर्टिफिकेशन, और इसको आप जो है वो फोन में वगैरह में दिखा सकते हो, यूरोपियन यूनियन में घूम सकते हैं। तो इसके लेकर काफी समय से चर्चा चल रही थी कि भाई ऐसा पासपोर्ट टाइप डॉक्यूमेंट होना चाहिए, भैया मैं, मैं, मेरे को कोई खतरा नहीं है, मैं कोविड फ्री हूँ तो मैं घूम फिर सकूँ, ठीक है। तो ये काफी समय से इम्यूनिटी पासपोर्ट के नाम से चल रहा था, तो इम्यूनिटी हो चुकी है जिन लोगों को, उनको ये मिलेगा यूरोपियन यूनियन में। अगला क्वेश्चन है, बताइए which state has declared as the champion state for Van Dhan Vikas Yojana.
वन धन विकास योजना के लिए किस राज्य को एक चैंपियन राज्य घोषित किया गया है या फिर इसमें प्रथम राज्य प्रथम स्थान पर आया है? कौन सा राज्य? वन धन विकास योजना मुख्य तौर से किन के लिए है? जो है वो आदिवासी लोगों के लिए है, ठीक है। आदिवासी जो हैं वो अपने वन के आसपास के इलाकों से जो लकड़ी वगैरह इकट्ठा करते हैं या फिर जो उत्पाद बनाते हैं, ठीक है, प्रोडक्ट्स बनाते हैं, उनको बेच सकते हैं और उससे उनको संपत्ति मिलेगी या फिर उनको एक तरीके से उन प्रोडक्ट्स को बेचने से उनकी आय में बढ़ोतरी होगी। तो आदिवासियों की आय को बढ़ाने का जो है वो कार्यक्रम चलाया जा रहा है और ये कौन से राज्य को इसको सर्वश्रेष्ठ बताया गया है? तो इसमें किया गया मणिपुर को सर्वश्रेष्ठ बताया गया। D is the right answer. Manipur के अंदर जो है वो सबसे ज्यादा इसका फायदा जो है वो आदिवासियों को हुआ है, जिसकी आय में बढ़ोतरी हुई है खास तौर से लॉकडाउन वगैरह के बाद से। तो ये किसके द्वारा? आदिवासी मंत्रालय के द्वारा, यानी कि ट्राइबल मिनिस्ट्री के द्वारा चलाया जा रहा है। किसके द्वारा चलाया जा रहा है? ट्राइबल मिनिस्ट्री के द्वारा, ठीक है। तो ये बात भी याद रखें, आदिवासी मंत्रालय के द्वारा चलाया जा रहा है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। बताइए which state has banned the movement of passenger buses to and from Maharashtra. किस राज्य ने हाल ही में महाराष्ट्र से आने और जाने वाली यात्री बसों को आवाजाही पर प्रतिबंध लगा दिया है? जैसा आप लोगों को ध्यान है भैया, महाराष्ट्र में क्या बढ़ गए केस, धीरे धीरे बढ़ते ही जा रहे हैं। तो यहाँ पर जो है वो डर बाकी राज्यों का आस पड़ोस में होने लग गया कि भैया कहाँ पे हम जो है वो केसेस को रोकेंगे, तो महाराष्ट्र से आने जाने वाली बस ही रोक दो। हालांकि लोग कौन से रुक जाएंगे, पैदल आने जाने वाले लोग तो रहेंगे ही, ठीक है। तो ये बात याद रखें। कैसे बनेगा sir? Rakesh, Amit welcome back, जय श्री कृष्णा, सभी स्टूडेंट्स का स्वागत है, welcome back to the class. Rakesh पूछ रहे कैसे बनेगा, कैसे बनेगा मतलब आप इसकी पूछ रहे हैं कि आय की पूछ रहे हैं या फिर आप जो है वो पासपोर्ट वाले की बात कर रहे हैं, किसकी बात कर रहे हैं, मैं समझा नहीं हूँ, थोड़ा सा आप बताइए मेरे को। तो क्वेश्चन मेरे को स्पेसिफाई कर दीजिएगा कमेंट में, तो मैं समझ नहीं पाया हूँ कैसे बनेगा, ये थोड़ा सा समझा दीजिएगा। शायद आप यूरोपियन पासपोर्ट की बात कर रहे हो, आपने पहले भी कमेंट किया था, मैं देख पा रहा हूँ आपका कमेंट पहले भी था, तो वो शायद उसके लिए ही बात कर रहे हैं। तो आप उसमें ये है कि यूरोपियन संघ के अंदर अगर आपने, अच्छा ट्रैवल के लिए कार्ड कैसे बनेगा, तो वो अगर यूरोपियन संघ के मेंबर हैं उन्हीं को मिलेगा, आपको नहीं मिलेगा। वो यूरोपियन संघ के नागरिक हैं, यूरोपियन संघ में रहते हैं, तो ऐसे व्यक्ति को जिसका कोविड से इलाज हो चुका हो, ऐसे व्यक्ति को जिसको कोविड का टीका लग चुका हो या उसको जो है वो कोविड का ठीक है, या फिर वो कोविड से जो है वो किसी भी तरीके से निजात पा चुका हो, इस तरीके के लोगों को जो है वो क्या मिल जाएगा, एक डॉक्यूमेंट मिल जाएगा कि हाँ मेरे को टीकाकरण हो गया, टीका हो गया तो टीका लिखा मिलेगा उसमें, मेरे को एक बार ऑलरेडी हो चुका है और मेरे पास वैक्सीन एंटीबॉडी बन चुकी है मेरी बॉडी में, तो वो उसका मिल जाएगा उसमें। तो वो एक तरीके का सर्टिफिकेट होगा जिसपे क्यूआर कोड होगा, उसको स्कैन करवा सकते हैं। तो अगर आपके पास वो सर्टिफिकेशन है तो आप किसी भी देश में आ जा पाओगे ये कहकर कि साहब मेरे को तो टीका लग चुका है, मेरे को अब खतरा कोविड से नहीं है। तो ऐसे लोग और सिर्फ यूरोपियन संघ में उन लोगों को, वहां के नागरिकों को ये फैसिलिटी मिलेगी, ठीक है। तो वो रजिस्ट्रेशन के बेस पे होगा, जहां पर भी जो भी जिन लोगों का इलाज हो गया उनको मिल पाएगी। चलिए यहां पर आ जाते हैं, किस राज्य ने महाराष्ट्र से आने जाने वाले लोगों पर बैन लगा दिया? तो भैया मध्य प्रदेश ने लगाया। मध्य प्रदेश वाले कह रहे हैं हमारे केस नहीं बढ़ने चाहिए, महाराष्ट्र के तो बढ़ रहे हैं धीरे धीरे, पर हमारे केस ना बढ़े इसलिए इन्होंने बैन लगा दिया, ठीक है। तो याद रखो ये चीज कि जो है वो क्या है, मध्य प्रदेश आंसर होगा, ठीक है, मध्य प्रदेश आंसर होगा। अब यहाँ पर जो है वो अगली बात क्या आ रही है, अगली बात ये आ रही है कि भैया गोवा, कर्नाटक वगैरह, गुजरात अभी तक तो इन्होंने नहीं लिए हैं ऐसे मेजर्स, बंद करने का कोई काम नहीं किया है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, under operation Sankalp the Indian Navy undertook a passage exercise with which nation navy in the Persian Gulf. Operation Sankalp के तहत भारतीय नौसेना ने फारस की खाड़ी में किस राष्ट्र की नौसेना के साथ में एक युद्ध अभ्यास किया है? देखो एक बहुत बड़ा हिंट इस क्वेश्चन में छुपा हुआ है, फारस की खाड़ी दे दिया तो आपको ऐसा ही क्वेश्चन करना है, आंसर देना है जिसमें जो है वो फारस की खाड़ी शामिल हो। कृष्णपाल सर एक दिन स्टैटिक gk की मैराथन क्लास लेकर आओ, स्टैटिक प्लस current, तो स्टैटिक प्लस current तो ये चल ही रहा है कृष्णपाल, मैराथन क्लास जरूर कर सकते हैं, तो इसको देखेंगे हम मैराथन क्लास करने के लिए। बट बेसिकली क्या होता है, एक सैटरडे मिलता है यार स्पेशल क्लास के लिए, या संडे मिलता है, तो अब थोड़ा तो चैन संडे को कोई काम भी होते हैं घर वर के, है ना, घर वाले भी थोड़ा एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि भाई हाँ एक बेटा है तो वो कुछ काम धाम कर दे घर का, तो वो वाली समस्या है यार, क्या करें। तो इसलिए जो है वो आपको थोड़ा सा सहन करना पड़ेगा, हालांकि देखते हैं इसके लिए कुछ करेंगे। चलिए तो यहाँ पर जो है वो किसके साथ में की है, बहरीन के साथ में की है। तो बहरीन की लोकेशन भी इंपॉर्टेंट है किस हिसाब से, तो आप ये थोड़ा सा ध्यान रख लीजिएगा कि ये जो है वो किसके साथ आ रही है, भारतीय नौसेना की फारस की खाड़ी में आ रही है। तो फारस की खाड़ी जो है वो उसमें आप समझ सकते हैं किस तरीके से रहेगी। तो लोकेशन देख लेते हैं एक मैप पे, फारस की खाड़ी में बहरीन पड़ता है बिल्कुल। तो बहरीन जो है वो जैसा आप लोगों को ध्यान है कि बहरीन के साथ में फारस की खाड़ी अड़ती है, ये बात याद रखनी है आपको। कई बार इस तरीके से क्वेश्चन भी आ जाता है। देख नहीं रहा सर बहरीन, तो पर्शियन गल्फ के अंदर यहाँ जूम करेंगे तो देख सकते हो छोटा सा आइलैंड द्वीप है बहरीन। मनामा जो है वो इसकी राजधानी है, M A N A M A, है ना। यहाँ पर ये जो छोटा सा द्वीप देख पा रहे हो आप, यहाँ पर एक कतर, ये बड़ा सारा जो हिस्सा निकला हुआ है यहाँ से, और इधर की तरफ में जो ये प्रायद्वीपीय हिस्सा है ये सऊदी अरब है, और यहाँ से एक छोटी सी रोड इसको जोड़ रही है, और ये इलाका बहरीन है। बहरीन नाम से जो देश है, इनके सेना के साथ में ये जो है वो नेवी ने अभ्यास जो है वो किया है। पासेक्स एक्सरसाइज, यानी कि मैंने जैसे भी पहले बताया बहुत सारे देशों के साथ पासेक्स एक्सरसाइज भारतीय नेवी की रही है। तो वो जो है वो किस तरीके की है, वो ये है कि पासेक्स एक्सरसाइज के अंदर इस पूरे क्षेत्र के अंदर जहां भी हो रही हो वहां के लोगों के साथ में या वहां की नौसेना के साथ में जो है वो हमारी नौसेना एक तरीके का, अ, पेट्रोलिंग करती है। तो पेट्रोलिंग एक्सरसाइज को पासेक्स कहा जाता है, ठीक है। तो यहां पर ये थोड़ा सा ध्यान रख लीजिएगा, बहरीन जो है वो यहां पर पड़ रहा है, ठीक है, बहरीन यहां पर है। फारस की खाड़ी ये होगी, फारस की खाड़ी के बाद में यहाँ पे हॉर्मूज की जल संधि होगी, हॉर्मूज की जल संधि के बाद में यहाँ पे ओमान की खाड़ी होगी, और ओमान की खाड़ी के बाद में यहाँ पे अरब सागर लग जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं हम। अगला क्वेश्चन है हमारे पास, बताइएगा Abel prize for mathematics in 2021 has been awarded to who? उन्नीस दो हज़ार इक्कीस के गणित के लिए एबल पुरस्कार से सम्मानित किसे किया गया है? मैं जैसा कल कह भी रहा था कि एबल पुरस्कार जो है वो कल आ चुके हैं, यानी कि नए एबल पुरस्कार जो है वो घोषित हो गए 2021 के। खास बात क्या रहती है, एबल पुरस्कार, एबल पुरस्कार जो होता है वो मुख्य तौर से इस प्रकार से रहता है कि एबल पुरस्कार मैथ्स का नोबेल कहलाता है। याद होगा आपको, कहाँ दिया जाता है? नॉर्वे में दिया जाता है। नोबेल का, मैथ्स का नोबेल, ठीक है, गणित का नोबेल एबल पुरस्कार कहलाता है, ठीक है। और इसके अंदर जो है वो ध्यान रखने वाली बात क्या है, कहाँ दिया जाता है? नॉर्वे में दिया जाता है। ओके राकेश, नहीं सॉरी, ये जो है वो आपको अफसोस होगा जान के, नहीं मैं अभी तक आज़ाद ही हूँ, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पर जो है वो 2021 में गणित के लिए एबल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है एवी विगर्डसन और ला, लासेस्लो लोवेस को। ये जो है इन दोनों का नाम आएगा। जो ये तीसरा ऑप्शन है थर्ड नंबर वाले, इनको मिला था 2020 में, ठीक है। हाइलल जो है फुरस्टेनबर्ग जो है इनको 2020 में मिला था, जबकि इन दोनों को 1 और 2 जो ये दो नाम दिए हुए हैं इनको मिला है 2021 का, यानी कि आपका आंसर होगा बी। इन दोनों को मिला है 2021 का, जबकि 3 यानी कि ये जो है हाइलल फुर्स्टेनबर्ग जो है, फुर्स्टेनबर्ग जो है हाइलल फुर्स्टेनबर्ग, इनको मिला है 2020 में। तो ये जो है 1 एंड 2 को नाम याद रखें आप, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। बताइए मिशन, मिशन।
Gramodaya is launch in which state? Mission Gramodaya किस राज्य में शुरू किया गया है? मिशन ग्रामोदय मुख्य तौर से गांवों के अंदर जो है वो सुविधाओं को प्रदान करने के लिए शुरू किया गया। किस राज्य के द्वारा मिशन ग्रामोदय की शुरुआत जो है वो की गई है, आपको मुझे बताना है। मिशन ग्रामोदय किस राज्य सरकार द्वारा शुरू किया गया है? ग्रामोदय मतलब सीधी सी बात है कि जैसा नाम से ही पता चल गया, ग्रामों के अंदर, गांवों के अंदर जो है वो फैसिलिटी देना वगैरह, ये सब चीज़ों के लिए किया गया है इसको शुरू। आंसर क्या होगा हमारे पास में? आंसर आएगा कि भाई मध्य प्रदेश, ठीक है, एमपी। ये भी फिर से क्या है, एमपी है, फिर से एमपी। तो एमपी राज्य, मध्य प्रदेश राज्य द्वारा मिशन ग्रामोदय जो है वो शुरू किया गया है। चलिए आगे क्वेश्चन देखते हैं। बताइए, हीरो मोटरसाइकिल है set up global headquarters in which city? Hero motorcycle ने किस शहर में वैश्विक मुख्यालय स्थापित किया है? हीरो मोटरसाइकिल विश्व में सबसे ज्यादा मोटरसाइकिल बनाने वाली कंपनी है सिर्फ भारत भारत में। इन्होंने अपना जो है वो क्षेत्र या अपना दायरा जो है वो बढ़ाने के लिए एक अंतर्राष्ट्रीय मुख्यालय स्थापित करने का फैसला किया है। और इन्होंने जो है वो इसको कहाँ पर स्थापित किया, ये क्वेश्चन है, नॉर्मल सिंपल सा क्वेश्चन है, ज़्यादा कोई गणित इसमें है नहीं। वो जो है वो कौन सी जगह पर, कौन से शहर के अंदर जो है वो इनका इंटरनेशनल मुख्यालय यानी कि अंतर्राष्ट्रीय मुख्यालय जो है वो स्थापित किया जाने वाला है। फटाफट से आंसर कर दीजिए। आंसर क्या होगा? आंसर होगा डी लंदन, बिल्कुल सही है, डी लंदन बिल्कुल सही आंसर है, D is the right answer, very nice. चलिए आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे। Global recycling day is celebrated on. Global recycling day यानी कि वैश्विक पुनर्चक्रण दिवस कब मनाया जाता है? रिसाइकलिंग मतलब सीधी सी बात है, एक ही सामान को फिर से इस्तेमाल करना ही रिसाइकल होता है। रीयूज, रिसाइकल, ये दो वर्ड हैं जो बहुत इस्तेमाल होते हैं आजकल और हमें करना भी चाहिए। एक ही उत्पाद को वेस्ट करने के बाद में उसको जो है वो वापस से इस्तेमाल करना, पुनर् उसका निर्माण, उसका पुनर् इस्तेमाल करना जो है, ठीक है, जैसा यहाँ पे शब्द भी इस्तेमाल किया गया है पुनर्चक्रण यानी कि रिसाइकल कर देना, ये जो है वो मनाया जाता है 18 मार्च को। C is the right answer, ठीक है, सी होता है 18 मार्च, ये 18 मार्च को मनाया गया है। चलिए आगे बढ़े, नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। बताइए, who has become the first Muslim actor to be nominated for Oscar in leading actor category? कौन अग्रणी अभिनेता श्रेणी में ऑस्कर के लिए नामित होने वाले पहले मुस्लिम अभिनेता बन, अभिनेता बन गए हैं? ये अभिनेता जो हैं मुख्य तौर से पाकिस्तान से संबंध रखते हैं, पाकिस्तानी मूल के हैं बट अमेरिकी नागरिक हैं, बट ये पहले ऐसे एक्टर बन गए हैं जो मुस्लिम एक्टर होने के अलावा पहली बार ऑस्कर में जो है वो नामित हुए हैं लीडिंग एक्टर कैटेगरी, यानी कि जो मेन एक्टर कैटेगरी होती है जिसको अपन बेस्ट एक्टर कैटेगरी भी बोलते हैं, उसमें जो है वो कौन से एक्टर जो है उनका नाम आया है, तो ये नाम जो है वो रिज अहमद का है। बिल्कुल सही बताया है सभी स्टूडेंट्स। रिज अहमद जो हैं, अगर आप लोगों ने कभी इनको नहीं देखा है तो अगर आपने वेनम नाम से एक पिक्चर है वो देखी हो तो उसके अंदर जो है वो ये मेजर ली उस कंपनी के मालिक होते हैं जो वो एक्सपेरिमेंट्स वगैरह करती है। खैर एनीवेज रिज अहमद जो हैं वो इसमें सेलेक्ट हुए हैं। खैर आगे बढ़ते हैं और स्टैटिक सेक्शन पे आ जाते हैं। स्टैटिक सेक्शन में बताइए where was project elephant started in India? Bharat में प्रोजेक्ट एलिफेंट की शुरुआत कब हुई थी, किस साल हुई थी? देखिए दो प्रोजेक्ट याद रखने को बोलता हूं मैं हमेशा। एक तो होता है project, project tiger, project tiger और दूसरा होता है प्रोजेक्ट एलिफेंट। प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत हुई थी 1973, सत्रह सौ, सॉरी, उन्नीस सौ तिहत्तर के अंदर हुई थी प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत, यानी कि बाघ संरक्षण के लिए। वहीं दूसरी तरफ प्रोजेक्ट एलिफेंट जो कि हाथियों के संरक्षण के लिए जुड़ा हुआ है, नाम से पता चल जाएगा आप लोगों को, इसकी शुरुआत भारत सरकार ने कब की है? प्रोजेक्ट एलिफेंट की शुरुआत जो है वो भारत सरकार ने की उन्नीस सौ बानवे, नाइनटीन नाइंटी टू में, ठीक है। यानी कि प्रोजेक्ट टाइगर से लगभग सीधे सीधे 20 साल बाद, प्रोजेक्ट टाइगर से 20 साल बाद की है, है ना। प्रोजेक्ट टाइगर 1973 में शुरू किया गया था और प्रोजेक्ट एलिफेंट नाइनटीन सेवेंटी, 1992 में शुरू किया गया था। ये दोनों ही किसके अंदर आते हैं? वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट में आते हैं। वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट यानी कि वन्य जीव संरक्षण कानून या अधिनियम, ये अपने आप में कब पारित हुआ था? तो ये हुआ था 1972 में। 1972 का वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट भारत में वन्यजीव संरक्षण के लिए बहुत महत्वपूर्ण परियोजना मानी जाती है। चलो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which is the oldest biosphere reserve in India? Bharat का सबसे पुराना बायोस्फीयर रिजर्व कौन सा है बताओ? ताराचंद, हेल्प किस चीज से जुड़ी हुई आप हेल्प मांग रहे हैं? मैं आई होप मैं समझ रहा हूँ, आपने शायद स्पेलिंग थोड़ी सी गलत लिखी है, तो आपका मतलब हेल्प ही है, तो हेल्प मैं समझ गया। तो आप बताइए किस चीज़ से जुड़ी हुई हेल्प चाहिए। ओके, तो यहाँ पे आंसर क्या आएगा? यहाँ पे आंसर हमारे पास में आएगा सबसे पुराना बायोस्फीयर रिजर्व। याद रखिएगा भैया, सबसे पुराना बायोस्फीयर रिजर्व जो है वो भारत के अंदर आता है Nilgiri biosphere reserve. Nilgiri biosphere reserve जो है वो कहाँ पर पड़ेगा? नीलगिरी जो है वो पड़ता है कहाँ पर? केरल के अंदर नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व जो है वो स्थित है। नीलगिरी बायोस्फीयर भारत का सबसे पुराना बायोस्फीयर रिजर्व है, ये बात याद रखिए, ठीक है। तो अच्छा, हेलो कह रहे थे ताराचंद, हेलो कह रहे हैं, चलिए कोई बात नहीं, अच्छी बात है। नीलगिरी को याद रखो भाई, नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व जो है वो भारत का सबसे पुराना बायोस्फीयर रिजर्व है। बायोस्फीयर रिजर्व क्या होता है देखो समझो, एक होता है हमारे देश के अंदर जिसको कहता है राष्ट्रीय उद्यान, यानी कि नेशनल पार्क, है ना, राष्ट्रीय उद्यान।
ठीक है, तो राष्ट्रीय उद्यान यानी कि नेशनल पार्क जिसको कहते हैं हम, ये नेशनल पार्क जो है वो सबसे ज्यादा संरक्षित क्षेत्र होते हैं। नेशनल पार्क जो है, जैसे रणथंभौर नेशनल पार्क हुआ है ना, इसी तरीके से नंदा देवी नेशनल पार्क हुआ, ये सब नेशनल पार्क जो क्षेत्र होते हैं इनके अंदर एक ऐसा एरिया होता है जिसमें कोर जोन जिसको बोला जाता है, इस कोर जोन में किसी भी तरीके की गतिविधि, मानवीय गतिविधि अलाउ नहीं होती है। कोर जोन के चारों तरफ फिर होता है बफर जोन होता है, बफर जोन के अंदर थोड़ी बहुत मानव गतिविधि जो है वो अलाउ होती है, और फिर उसके बाद बाहर में होता है ट्रांजिशन जोन। इस ट्रांजिशन जोन के अंदर जो है वो रोड वगैरह बना रहे हैं या फिर इसमें से जो है वो रोड वगैरह निकल जाती हैं, इधर से कोई आसपास का एरिया निकल रहा है, तो कोर जोन में एंट्री किसी को भी नहीं होती है। ये कोर जोन जो है वो राष्ट्रीय उद्यान में सबसे सख्त होती है और किसी भी व्यक्ति को किसी भी प्रकार की गतिविधि करने का अधिकार नहीं होता है। नाउ आगे बढ़ते हैं तो हम पहुँचते हैं कहाँ पे, इसके बाद में होता है एक बायोस्फीयर रिजर्व, है ना, आप लोगों ने सुना होगा। तो ये जैसे हमने पूछा बायोस्फीयर रिजर्व, तो कई राष्ट्रीय उद्यानों का मिलकर एक एरिया, बड़ा सारा एरिया बायोस्फीयर रिजर्व हो सकता है। बायोस्फीयर रिजर्व के अंदर क्या आता है, बायोस्फीयर रिजर्व के अंदर एक फिक्स एरिया नहीं है, फिक्स एरिया नहीं है, उसके अंदर बहुत बड़ा क्षेत्र आता है जिसमें कुछ शहर गाँव भी शामिल हो सकते हैं। तो उस पूरे क्षेत्र का ही संरक्षण जो है वो देखा जाता है और इनको बायोस्फीयर रिजर्व कहा जाता है। भारत में कुछ ही बायोस्फीयर रिजर्व है, नेशनल पार्क और वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जिनको कहा जाता है वो बहुत ज्यादा मिलेंगे, बट आपको जो बायोस्फीयर रिजर्व है वो लिमिटेड मिलेंगे, क्योंकि बहुत सारे जो जैसे for example Nilgiri biosphere reserve है, तो नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व में जो है नागरहोल भी आ जाएगा, नीलगिरी साइलेंट वैली, ये सब एरिया पूरा मिलकर जो है वो क्या बन जाता है, वो बनता है नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व। तो ये समझिएगा कि नेशनल पार्क छोटा होता है, यानी कि राष्ट्रीय उद्यान छोटा होता है, बायोस्फीयर बहुत सारे राष्ट्रीय उद्यानों का मिलाकर एक बड़ा क्षेत्र होता है। ठीक है, तो सबसे पहले नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व कहां पर है, पश्चिमी घाट में। अगला क्वेश्चन है, बताइए which pass is use for pilgrims for getting to Kailash Mansarovar. Kailash Mansarovar जाने के लिए तीर्थयात्रियों द्वारा किस दर्रे का उपयोग किया जाता है? ठीक है, कैलाश मानसरोवर अगर आप जाना चाहें तो आप मुझे बताइए कि अगर आप कैलाश मानसरोवर की यात्रा पर जा रहे हो तो आप कौन से दर्रे से होकर गुजरेंगे, ऐसा भी क्वेश्चन जो है वो पूछा जा, जा सकता है आपसे एग्जाम में, क्योंकि ये बहुत ही अलग सा क्वेश्चन है, तो ये बात याद रखिएगा। हाँ, मैंने जैसे बांधवगढ़ नहीं, न्यू बायोस्फीयर रिजर्व में वो आएगा, सॉरी पन्ना, जिसको अभी हाल ही के अंदर जो है वो, सॉरी वो तो मैन एंड बायोस्फीयर रिजर्व जो एक नेटवर्क होता है, देखो मैं समझा रहा हूँ मेरे कहने का मतलब क्या है। पन्ना बायोस्फीयर रिजर्व जो है वो है एमपी में, और वहाँ पर जो यूनाइटेड, ये जो यूनेस्को है इनके द्वारा एक बायोस्फीयर रिजर्व की लिस्ट जारी की जाती है, जिसमें भारत के कुल 18 बायोस्फीयर रिजर्व थे, इनमें से एक जो नया अभी जोड़ा गया है वो पन्ना बायोस्फीयर रिजर्व है। पन्ना बायोस्फीयर रिजर्व जो है वो इसके अंदर मैन एंड बायोस्फीयर रिजर्व यानी कि एक लिस्ट है जो इसमें विश्व में जिनको मान्यता प्राप्त रिजर्व है उनमें गिना जाता है एमएबी।
मैन एंड बायोस्फीयर रिजर्व, उसमें शामिल किया गया था। याद होगा आप लोगों को अगर ध्यान है तो इसको एक बार देख लीजिएगा, कुछ दिन पहले इस पर डिस्कशन भी किया था। पन्ना बायोस्फीयर रिजर्व सबसे नया बायोस्फीयर रिजर्व उस लिस्ट में जोड़ा था, तो ये न्यूज में था उस टाइम पे। चलो आगे बढ़ रहे हैं तो हम किस पे आ रहे हैं, कैलाश मानसरोवर जाने के लिए तीर्थयात्रियों द्वारा, यात्री द्वारा किस दर्रे का उपयोग किया जाता है? तो आपको याद रखना है कि अगर आप किसी भी तरीके से कैलाश मानसरोवर जाने की कोशिश कर रहे हैं तो लिपू लेक दर्रा आता है। लिपू लेक पास या लिपू लेक दर्रा जो है वो नेपाल और भारत की सीमा पर पड़ेगा, ठीक है। लिपू लेक पड़ता है, कहाँ पर पड़ता है थोड़ा सा मैं बता देता हूँ आप लोगों को मैप देख के। यहाँ पे आ जाते हैं नेपाल बॉर्डर पे। तो यानी कि आपको अगर कैलाश मानसरोवर जाना है तो कैलाश मानसरोवर है कहाँ? कैलाश मानसरोवर है यहाँ पर तिब्बत के अंदर, तिब्बत में स्थित है ये वाला क्षेत्र कैलाश मानसरोवर कहलाता है। कैलाश मानसरोवर से ब्रह्मपुत्र नदी निकलती है, कैलाश मानसरोवर से जो है वो आपकी सतलज नदी निकलती है और कैलाश मानसरोवर क्षेत्र से ही आपकी सिंधु नदी भी निकलती है। इस क्षेत्र तक जाने के लिए जो रास्ता इस्तेमाल किया जाता है भारत में, वो रास्ता यहाँ से उत्तर प्रदेश से उत्तर में उत्तराखंड के और नेपाल की बॉर्डर के बीच वाला रास्ता है। इस रास्ते से होकर गुजरेंगे तो यहाँ पर काला पानी नामक स्थान आता है और फिर लिपू लेक नामक दर्रा आता है। इन दोनों दर्रों से पास होकर ही आप जो है कैलाश मानसरोवर क्षेत्र पहुंचेंगे, ठीक है। तो लिपू लेक दर्रा उत्तराखंड के अंदर है, जिसको लेकर अभी थोड़े दिन पहले नेपाल और भारत के बीच में विवाद भी हो गया था। लिपू लेक दर्रा वही है। अगला क्वेश्चन है, बताइए which is the following dance is done by people of Sikkim in honour of Mount Kanchenjunga. निम्नलिखित में से कौन सा नृत्य सिक्किम में के लोगों द्वारा कंचनजंगा पर्वत के सम्मान में किया जाता है? मुख्य तौर से मतलब एक लोकल डांस है किसका, सिक्किम राज्य का। खास बात क्या है, कंचनजंगा जो पर्वत है भारत की सबसे ऊंची हिमालय चोटी है। ध्यान रखिए मैंने क्या कहा, हिमालय चोटी। हिमालय चोटी मतलब हिमालय पर्वत श्रृंखला में सबसे ऊंची चोटी, जबकि माउंट केटू भारत की सबसे ऊंची चोटी होती है जो कि हिमालय का हिस्सा नहीं है, उसको ट्रांस हिमालय कहा जाता है। ज्योग्राफी पढ़ेंगे कभी तो उसमें भी आप जो है वो सर की क्लास अटेंड कर सकते हैं, ज्योग्राफी की क्लास है power mind institute online app पर, अगर आपको माउंटेन पीक्स वगैरह में प्रॉब्लम आती है, ठीक है। तो आ, थोड़ा सा हर्ष, जैसे आपने कहा कि जा सकते हैं सिक्किम से जा सकते हैं, बट वो तिब्बत जाने के लिए सीधा रास्ता जो ट्रेडिशनली यूज होता रहा भारत से वो ये वाला ही है, लिपू लेख वाला जो दर्रा है, ठीक है। नहीं तो फिर आपको जो है वो चाइना से लंबा लिहासा होके अरुणाचल प्रदेश से होकर जो है वो इधर आना पड़ता उल्टा, जो कि और ज़्यादा लंबा रास्ता है। जो हाल ही में अभी रास्ता खोला गया वो ये वाला है, लिपू लेक दर्रा वगैरह। यहाँ पर दो तीन पुल वगैरह भी बनाए गए भारत सरकार की तरफ से अभी। तो हर्ष जैसा पूछ रहे थे कि सिक्किम वाले दर्रे से भी जा सकते हैं, जा बिल्कुल सकते हैं, बट ट्रेडिशनली जो प्राचीन काल से समय रास्ता यूज होता रहा है वो ये काली नदी, काली आ, नदी वाला इलाका जो है, ठीक है, उससे होकर ही जाता रहा है, ठीक है। चलो, तो यहाँ पर जो है वो सिक्किम में कंचनजंगा पर्वत की बात कर रहा हूं मैं। तो मैंने जैसा कहा हिमालय में भारत की सबसे ऊंची चोटी और हिमालय पर्वतों में दूसरी सबसे ऊंची चोटी जो कि नेपाल और सिक्किम की बॉर्डर पर स्थित है, ये जो है वो कंचनजंगा के नाम से जानी जाती है। इसको सिक्किम में एक भगवान की तरह पूजा जाता है और इसके लिए एक नृत्य भी है, ठीक है। और यहाँ पर जो है वो कौन सा नृत्य की बात हो रही है, तो यहाँ पर जो है वो बिल्कुल चूफात नृत्य जो है इसकी बात हो रही है। C is the right answer. Chufat नृत्य जो है इसकी खास बात क्या है कि ये भगवान कंचनजंगा के लिए ही जो है वो खास तौर से किया जाता है और सिक्किम का प्रसिद्ध नृत्य है, तो इसको खास तौर से सिक्किम से जोड़ के याद रखें। चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं हम। बताइए when is national Panchayat Raj day, राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस कब मनाया जाता है? आपको मुझे बता रहा है राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस, national Panchayati Raj day is celebrated on which date? Nathula pass block है, नाथुला बिल्कुल सिक्किम के अंदर पड़ता है और ये जो है वो सर्दियों में लगभग सारे दर्रे बंद हो जाते हैं, यहाँ तक कि लिपुलेख वगैरह ये लगभग लगभग सारे दर्रे बंद हो जाते हैं, क्योंकि ये जो दर्रे हैं वो एक तरीके से क्या होते हैं, जहां पर पहाड़ के बीच में, जैसा आप अगर कभी पहाड़ों में जाएंगे तो हमेशा देखते हैं कि पहाड़ों के अंदर जो है वो नदी के साथ में चलती है रोड। कारण क्या है? क्योंकि पहाड़ को पूरे को चढ़ के क्रॉस करना बहुत मुश्किल है, उसके लिए बहुत मेहनत भी लगेगी, बहुत आसान नहीं है, संभव ही नहीं है एक तरीके से। बट जिस इलाके में से नदी बह रही है तो नदियों ने पहाड़ों को काट रखा होता है, तो पहाड़ की पूरी श्रृंखला चल रही है तो बीच में एक नदी आ गई तो वो जगह से जो है वो रास्ता हमारे लिए थोड़ा सा नीचे हो जाता है, थोड़ा सा सुगम हो जाता है, आसान हो जाता है और हम उस रास्ते से होकर गुजर सकते हैं। तो ये जो है वो क्या कहलाता है, पास कहलाता है, यानी कि दर्रा कहलाता है। और ये दर्रे में ज्यादातर नदियां निकलती हैं। अब जब बर्फ पड़ने लगती है सर्दियों के मौसम में तो वो पूरे इलाके में बर्फ की मोटी चादर पड़ जाती है, जिसकी वजह से नदियां तो बहती रहती हैं पर वो जो सड़कें वड़कें होती हैं उस दर्रों से निकलने का जो रास्ता होता है वो बंद हो जाता है, जिसकी वजह से जो है प्रॉब्लम होती है। तो सारे दर्रों के अंदर ये प्रॉब्लम लगभग लगभग सर्दियों में आती है। इसलिए अभी हाल ही के अंदर भारत सरकार ने कई महत्वपूर्ण दर्रे जो हैं जहां से लद्दाख तक सेना वगैरह जाती है, मुख्य तौर से हिमाचल से हुई चाहे वो जम्मू कश्मीर से हुई, तो इनको नई सुरंगों के माध्यम से कनेक्ट करना या जोड़ना शुरू किया है, जिससे दर्रे जब सर्दियों में बंद भी हो जाते हैं तो सुरंग फिर भी चलती रहेगी। चलिए, तो यहाँ पर जो है वो किस तारीख को लेंगे, 24 अप्रैल को लेंगे। Twenty fourth April is the right answer. 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे बिल्कुल सही बता रहे हैं। 1993 के अंदर जो है वो क्या शुरू हो गया था, तिहत्तरवां संविधान संशोधन लागू हुआ था, सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट एक्ट जो है वो पास हुआ था, है ना। तिहत्तरवां संविधान संशोधन, सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट एक्ट, ठीक है, ये 2002 के नाम से आता है, सॉरी उन्नीस सौ बानवे के नाम से आता है, 1992 के नाम से आता है। और इसको पास कब किया था, इसको पास किया था उन्नीस सौ तिरानवे में, इसीलिए कई बार लोगों को कंफ्यूज भी हो जाता है, सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट एक्ट 2000 ये सॉरी 1992 का है या 3 का है, तो उसका एक्ट का अधिनियम का नाम तो उन्नीस सौ बानवे है, इसीलिए हमेशा आपको बुक में 1992 लिखा मिलेगा। हालांकि लागू जो है वो कब हुआ था, 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे में ये पारित हुआ, पास हुआ संसद से, और इसी को राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस भी मनाया जाता है, तो ये बात भी याद रखें।
तिहत्तरवें संविधान संशोधन के माध्यम से आर्टिकल अनुच्छेद दो आर्टिकल 243 के अंदर में पंचायती राज को संवैधानिक अधिकार जो है वो दे दिया गया था। तो ये बात याद रखें। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे। अगला क्वेश्चन हमारे बताइए, who is appointed as the chairman of the public enterprises selection board? सार्वजनिक उद्यम चयन बोर्ड यानी कि पब्लिक एंटरप्राइजेस सिलेक्शन बोर्ड के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? मतलब वर्तमान में इसके अध्यक्ष कौन हैं? ठीक है, ये अभी दो तीन बार बदल चुके हैं, तो मैंने वर्तमान अध्यक्ष जो है वो लेकर आया हूं ताकि आपके पास में शायद पहले मैंने इसमें जो इन्फॉर्मेशन दी थी और वो क्या है एक्चुअली चेंज हो गए और कहीं न्यूज़ में आ भी नहीं रहा था कि ये अभी बदले हैं रिसेंट में, कहीं न्यूज़ में मिला भी नहीं, मैंने चेक भी किया था। तो लेटेस्ट में जो इनकी वेबसाइट है उससे मैं निकाल के लाया हूँ नाम, तो आपको एक इन्फॉर्मेशन भी मिल जाएगी यार अभी वर्तमान में कौन है इसके अध्यक्ष। तो is appointed as the chairman of the public enterprise selection board. अब पब्लिक एंटरप्राइज सिलेक्शन बोर्ड करता क्या है, जो भी पब्लिक कंपनी है, पब्लिक कंपनी मतलब सरकारी कंपनी है, उनके जो अध्यक्ष वगैरह होते हैं उनके अंदर जो लोगों का चयन होता है उसके लिए एक तरीके से सिलेक्शन करने का काम कौन करता है, ये जो संस्था है वो करती है और भारत सरकार इसमें नियुक्ति करती है, क्योंकि ये सारी कंपनी जो है वो भारत सरकार की पब्लिक एंटरप्राइज है ना। पब्लिक एंटरप्राइज मतलब सरकारी कंपनी, जैसे इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन, एनटीपीसी, ये सब जो है वो सरकारी उपक्रम जिनको कहते हैं या फिर पब्लिक कंपनीज कहते हैं। तो इनके अध्यक्ष कौन है अभी वर्तमान में? इसके अध्यक्ष हैं चेवांग फुनसोग। ये जो हैं वो वर्तमान में इसके अध्यक्ष हैं। चेवांग फुनसोग जो हैं वो इसके चेयरमैन यानी कि अध्यक्ष हैं। अभी थोड़े दिन पहले इनकी नियुक्ति हुई है, तो ये जो है वो थोड़ा सा न्यूज में आया ही नहीं कहीं, इनफैक्ट न्यूज में कहीं मिल ही नहीं रहा, बट इनकी वेबसाइट पे जो नाम दिया हुआ है, तो ये थोड़े महीने पहले, दो एक महीने पहले हमने current affairs में इसको कवर किया था, शायद ये अगस्त अप्रैल के आसपास जो है वो न्यूज में था 2020 में। हालांकि जब अब ये अपडेट हुआ बीच में, तो फिर मैंने जब मैं आज क्वेश्चन वापस देख रहा था, रिव्यू कर रहा था, तो उस टाइम पे ये मेरे सामने आया कि इसमें चेंज आ गया है। तो अगर मैं सेम क्वेश्चन डाल देता तो यहाँ पर जो है वो जो नाम आप देख रहे हैं वो नाम आपको नहीं मिलता, क्योंकि एक्चुअल इन्फॉर्मेशन नहीं है, वो सही नहीं है। तो मैंने उसको सही करने के हिसाब से आपको एक एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन यहाँ पे दे रहा हूँ, इस चीज़ को याद रख लीजिएगा। थोड़ा सा मैं लिख रहा हूँ यहाँ पे अपडेटेड, ठीक है, तो ये अपडेट कर दिया है मैंने, इसमें ये इन्फॉर्मेशन जानबूझ के अपडेट कर दी है मैंने। कारण क्या है, क्योंकि ये नाम अभी वहां पे ऑफिशियल वेबसाइट पे जो है वो बदल चुका है, तो इसके हिसाब से आप थोड़ा सा इसको अपडेट कर लें अपने नाम के आप हिसाब से। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन लूंगा। बताइएगा who is appointed as the central vigilance commissioner, केंद्रीय सतर्कता आयुक्त के रूप में किसे नियुक्त किया गया है अभी हाल ही में? केंद्रीय सतर्कता आयुक्त का काम क्या होता है? केंद्रीय सतर्कता आयुक्त का मुख्य काम ये होता है कि हमारे देश के अंदर जो भी सरकारी कर्मचारी हैं वो जिस भी भ्रष्टाचार वगैरह की गतिविधि में लिप्त होते हैं तो उनके खिलाफ कार्यवाही करने के लिए जो संस्था जिम्मेदार है वो कौन सी है, वो है आपकी केंद्रीय सतर्कता आयुक्त वाली संस्था होती है। केंद्रीय सतर्कता आयुक्त का काम होता है मुख्य तौर से कि वो भारत के अंदर जो है वो आ, सरकारी कर्मचारियों के खिलाफ जो है करप्शन वगैरह के चार्जेस जो हैं उनको निपटाता रहे। तो ये जो है वो काम क्या है, ये है सतर्कता आयोग, ठीक है, याद रख लीजिएगा।
सुनील लद्दाख से हैं ये, और ये थ्री इडियट्स वाले, नहीं नहीं नहीं, वो वो और हैं, वो वो नाम कुछ और है, ठीक है, वो सोनम वांगचुक है, वो अलग है, उनकी बात नहीं हो रही है यहाँ पे। राकेश कह रहे पहले कौन था, तो राकेश इसके अध्यक्ष जो है वो पिछले साल डेढ़ दो चार साल में जो है वो दो तीन अध्यक्ष बदल चुके हैं। हालांकि अभी थोड़े दिन पहले जो है वो नाम मेरे दिमाग से स्लिप हो रहा है कि एक्चुअली किसे नियुक्त किया गया था, मैंने ऑप्शंस में वो नाम ही चेंज कर दिया था, ठीक है। तो ये आप थोड़ा सा एक बार गूगल पे चेंज चेक कर लीजिएगा, बट आपको उससे फर्क नहीं पड़ रहा क्योंकि अब वो चीज़ पूछी जाने वाली नहीं है, ठीक है। अब जो है अगर पूछेगा तो वो ये पूछेगा, क्योंकि मैंने जो अपॉइंटमेंट्स वाली पीडीएफ डाउनलोड करके दी थी आप लोगों को, मतलब जिसमें पिछले साल में जो जो लोग अपॉइंट हुए थे नियुक्ति वाले, है ना, उसमें जो अपडेट किया था तो उसके अंदर ये अपडेटेड नहीं है, तो उसमें ज़रूर इसका नाम था, तो एक बार आप चेक कर सकते हैं। फिलहाल यहाँ पर जो है वो किसकी बात कर रहे हैं हम, यहाँ पे संजय कोठारी की बात कर रहे हैं। संजय कोठारी वर्तमान में भारत के क्या हैं, केंद्रीय सतर्कता आयुक्त हैं, ये नाम इंपॉर्टेंट रहेगा, इसको थोड़ा सा याद रखना है। अगला क्वेश्चन है हमारे पास में, बताइए Basu Chatterjee who recently passed away was associated with which profession. Basu Chatterjee जिनका हाल ही में निधन हो गया है, किस पेशे से जुड़े हुए थे? बसु चैटर्जी का संबंध किस पेशे से है? He is associated with which profession, तो ये आपको मुझे बताना है। बसु चैटर्जी बंगाल ही हैं, सीधी सी बात है, और बंगाल में जो है वो काफी जाने माने क्या थे, फिल्म मेकर थे, ठीक है, फिल्म निर्माता थे। B is the right answer. ये क्या थे, फिल्म निर्माता थे। चलिए आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। अगला क्वेश्चन हमारे पास में बताइए, who is the first Indian to win the prestigious Richard Dawkins award. प्रतिष्ठित रिचर्ड डॉकिन डॉकिंस पुरस्कार जीतने वाले पहले भारतीय कौन बन गए? प्रसिद्ध रिचर्ड डॉकिंस पुरस्कार पिछले साल 2020 में दिया गया था, किस भारतीय को दिया गया है वर्ष 2020 के अंदर ये पुरस्कार जो है वो किस भारतीय को दिया गया, आपको मुझे बताना है। Richard Dawkins award, Richard Dawkins पुरस्कार 2020 के लिए किसको दिया गया था? ये दिया गया था जावेद अख्तर को। B is the right answer. Javed Akhtar जो हैं, आप लोग सब लोगों को ध्यान है, गाने लिखते हैं और फिल्मों के लेखक भी हैं। जावेद अख्तर को जो है वो ये पुरस्कार रिचर्ड डॉकिंस पुरस्कार दिया गया। फर्स्ट इंडियन, पहले भारतीय रहे, तो ये जो है वो थोड़ा सा इंपॉर्टेंट रहेगा, ध्यान रखें, ठीक है। फर्स्ट इंडियन, पहला प्रथम भारतीय। बताइए, which international finance institution releases global economic prospects report. कौन सी अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय संस्था ग्लोबल इकोनॉमिक प्रोस्पेक्ट रिपोर्ट जारी करती है? ग्लोबल इकोनॉमिक प्रोस्पेक्ट रिपोर्ट जारी करती है, आपको मुझे बताना है। विश्व आर्थिक मंच, विश्व बैंक, एशियाई विकास बैंक या ब्रिक्स बैंक? बताइए। विश्व आर्थिक Economic sorry global economic prospect report, ठीक है, विश्व आर्थिक prospects report, global economic prospects report जो है वो कौन सी संस्था द्वारा जारी किया जाता है? तो आंसर क्या होगा इसका? विश्व बैंक होगा। विश्व बैंक का मुख्यालय कहाँ पर है? वर्ल्ड बैंक का मुख्यालय वॉशिंगटन डीसी के अंदर है और वर्ल्ड बैंक जो है वो इसके अध्यक्ष कौन है? डेविड मैलपास हैं, ठीक है। तो ये जो है वो नाम भी याद रखें, ठीक है। अब यहाँ पर एक और रिपोर्ट का जिक्र कर रहा हूं मैं, खास तौर से ध्यान रख लीजिएगा, इकोनॉमिक आउटलुक रिपोर्ट। ये क्या है? इकोनॉमिक प्रोस्पेक्ट्स रिपोर्ट। एक होती है economic outlook report, economic outlook है ना, तो इकोनॉमिक आउटलुक रिपोर्ट जो है वो आईएमएफ द्वारा जारी की जाती है, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी कि इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड द्वारा जारी की जाती है। तो इनमें दोनों में कंफ्यूज मत होइए। इकोनॉमिक प्रोस्पेक्ट्स रिपोर्ट जो है वो जारी करता है world bank, economic outlook report जारी करता है इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड आईएमएफ। बताइए, Atal tunnel is the Indian highest tunnel, is is located in which और situated in which mountain? Atal सुरंग भारतीय उच्चतम सुरंग है, यह किस पर्वत में स्थित है? अभी हाल ही के अंदर ये सुरंग जो है वो बनाई गई थी, मुझे दर्रा भी बताइएगा कौन से दर्रे में बनाई गई थी ये। जैसा मैं अभी चर्चा कर ही रहा था कि दर्रों के बीच में जो है वो सुरंग बनाने का काम जो है वो चल रहा है। अटल सुरंग जो है पिछले साल ही इसका जो है वो इनॉग्रेशन प्रधानमंत्री जी ने किया था और ये भारत की सबसे ऊंची टनल बन गई थी। आपको मुझे बताना है किस पर्वत श्रृंखला में, कौन सी जगह को जोड़ती है और किस दर्रे पर स्थित है। ये तीन इंफॉर्मेशन अगर आप मुझे दे सकते हो तो आप मेरे को कमेंट में लिख के बताओ फटाफट से कि ये तीन इन्फॉर्मेशन क्या है। देखो क्या क्या पूछा है मैंने। पहली इन्फॉर्मेशन कि भैया ये जो है वो कौन सी पर्वत श्रृंखला में है, तो वो तो हो गया, क्वेश्चन ही हो गया। दूसरी, ये सुरंग जो है वो किस दर्रे के पास में है, और तीसरी ये कौन से से कौन सी जगह को जोड़ रही है। तो ये तीन चीज जो है वो आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जानने लायक है और इन तीनों को ही डिस्कस करना हमारे लिए जरूरी होगा। तो मैं फिर से रिवाइज करवा रहा हूं, तो मैं इन तीनों चीजों की भी बात कर रहा हूं, ठीक है। पीर पंजाल बिल्कुल सही आंसर दिया है। दूसरा कृष्णपाल ने बताया रोहतांग, सुनील ने बताया रोहतांग, बिल्कुल सही बताया है, ठीक है। तो यहां पर जो है वो पीर पंजाल सुरंग का हिस्सा है, ये बिल्कुल सही बता रहे हैं सभी स्टूडेंट्स। पीर पंजाल जो है पर्वत श्रृंखला का हिस्सा है और ये कौन सी दो जगहों को जोड़ती है ये बात याद रखिएगा। रोहतांग दर्रा जो है, रोहतांग पास जो है ये कहां पर है? हिमाचल प्रदेश के अंदर है। हिमाचल प्रदेश में रोहतांग पास रोहतांग दर्रे को जोड़ आ, को पास करती है या फिर रोहतांग दर्रे को टालती है एक तरीके से। रोहतांग दर्रे से होने वाला जो रास्ता है उसको एक तरीके से ये छोटा कर रही है, उसका समय बचा रही है, है ना। और ये सुरंग जो है वो मुख्य तौर से पीर पंजाल हिमाचल प्रदेश में है। स्पीति वैली को, स्पीति घाटी को एक तरीके से किससे जोड़ती है? मनाली वाले इलाके से जोड़ती है या मनाली को लेह से भी जोड़ती है। तो स्पीति से होते हुए आप जो है वो लेह जा सकते हैं। तो ये स्पीति वाला जो रास्ता है इस पे से होकर ये सुरंग जो है वो गुजरती है। अगर आप में से कभी किसी ने सपना देखा है कि मैं अपनी रॉयल एनफील्ड बुलेट पर जो है वो रोहतांग दर्रे से होते हुए लद्दाख जाऊंगा गाड़ी में, तो वो इसी रास्ते से होकर गुजरोगे आप, तो वो सुरंग आपके रास्ते में पड़ेगी। मनाली से होती हुई ये सुरंग जो है वो कहाँ जाती है? स्पीति घाटी। स्पीति घाटी से आगे रास्ता लेह की तरफ जाता है, तो इस रास्ते पर ही इस सुरंग को बनाया गया है। किसको जोड़ती है? स्पीति लेह को मनाली से जोड़ती है। रोहतांग दर्रे के पास में है, रोहतांग दर्रे को टालती है, हिमाचल प्रदेश में पीर पंजाल पर्वत श्रृंखला में पड़ती है। ये बात याद रखनी है आपको। मैप पर भी दिखा देता हूँ एक बार फटाफट से, ताकि आप लोगों को जो है वो आसानी हो। भैया मैप देखना बार बार जरूरी होता है, मैं हमेशा मैप पे इसीलिए फोकस करता हूँ। कई क्वेश्चन तो ऐसे हो जाते हैं यार, मैप पे देखा हुआ है ध्यान है, इसीलिए हो गया है ना। अब यहाँ पर देखो ये वाला इलाका जो है ना वो आप देख पा रहे हो, देखो यहाँ पे कुल्लू दिखाई देगा, कुल्लू से उत्तर की तरफ जाओगे तो यहाँ पे आ जाएगा मनाली। अब ये मनाली से इधर की उत्तर की तरफ जा रहे हो तो ये देखो ये वाला जो सेक्शन दिख रहा है ना, ये ही वो सुरंग है। और इधर जो है वो क्या दिख रहा है, ये है रोहतांग दर्रा, ये है रोहतांग पास, रोहतांग दर्रा, ठीक है। तो रोहतांग पास या रोहतांग दर्रा जो है उससे होकर ये सुरंग जो है वो गुजर रही थी, ये रास्ता गुजर रहा था। इस रास्ते को कम कर दिया है इस सुरंग ने, जो कि मनाली से जो है वो एक रास्ता बढ़ जाता है और ये सुरंग जो है वो बन गई है। अटल टनल लिखा हुआ भी है, देख सकते हैं। तो ये मैप जो है वो अपडेटेड भी है। तो यहाँ पर अटल सुरंग जो है वो एक तरीके से इस पूरे रास्ते को, जो ये घुमावदार रास्ता है, इस पूरे रास्ते को जो है वो छोटा कर देती है। राष्ट्रीय राजमार्ग एन एच ट्वेंटी वन यहां से पास होता है। याद रखो विश्व भारत का सबसे ऊंचा राजमार्ग है ना, सबसे ऊंचा राजमार्ग भी पूछ ले तो एन एच ट्वेंटी वन है, ये बात भी याद रखनी है आपको, नेशनल हाईवे नंबर 21। यही आगे जाकर ये जो घाटी है पीर पंजाल पर्वत के पीछे वाली जो घाटी है, इसको क्या कहेंगे हम? इस पीछे वाली घाटी को कहेंगे हम स्पीति वैली। स्पीति वैली के अंदर मुख्य तौर से क्या आ रहा है, स्पीति वैली के अंदर ये थोड़ा सा मैं आप लोगों को इस तरीके से दिखा देता हूँ ताकि आप लोगों को समझ में आ जाए। भैया ये देखो, इस पर्वत श्रृंखला के पीछे की तरफ, इस पर्वत के पीछे की तरफ जो है वो देख सकते हो, यहाँ पर ये जो घाटी बन रही है ये घाटी स्पीति वैली है। स्पीति वैली से आप उत्तर की तरफ जाना चालू करोगे तो इधर से जो है वो कहाँ पहुंच जाओगे, इधर से लेह पहुंच जाएंगे, ठीक है। ये देख सकते हैं जस्कर पर्वत श्रृंखला का हिस्सा है, कारगिल ये लेह वाला हिस्सा है पूरा, और इधर उत्तर में लेह वाला इलाका है पूरा। तो इस तरीके से जो है थोड़ा सा मैप समझाने में फिर इस मोड में आना पड़ता है, क्योंकि थोड़ा सा क्या है इसमें क्लियरिटी हो जाती है। चलिए, तो मैं ये कह रहा था कि इसको मैप को सीधा करते हैं ताकि आप लोगों को फिर से मैं एक बार ड्रॉ करके बता देता हूँ। हाँ, तो यहां से जो है वो इस जगह से निकले थे, इस जगह से उत्तर की तरफ गए जम्मू कश्मीर के अंदर और यहां पहुंच गए लेह, ठीक है। तो इस तरीके से ये लेह को मनाली से जोड़ती है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे। बताइएगा, Caspar Cas nine technique is related to which of the following? Caspar Cas nine तकनीक निम्नलिखित में से किससे संबंधित है, बताइए। लेंथ 9 किलोमीटर, बिल्कुल यहाँ पर नीरज पूछ रहे थे लेंथ कितनी है, लेंथ 9 किलोमीटर है, बिल्कुल ध्यान रखना है आपको। 9.02 बिल्कुल सोनम कृष्णमाल बिल्कुल एग्जैक्टली नाप क्या है, 9 किलोमीटर भी याद रख लेंगे तो आपको काम हो जाएगा आपका, है ना।
चलिए, तो यहाँ पर अमित नहीं जाना चाहते, कोई बात नहीं, पर्सनल इच्छा है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, बट हाँ जाइए, कोई बात नहीं, लाइफ में थोड़ा एडवेंचर करिए, सरकारी नौकरी लग जाए फिर कर लीजिएगा, पर हाँ चलिए जाना चाहिए। अगला यहाँ पर जो है वो किससे जुड़ा हुआ है, कैस्पर कैस नाइन की बात हो रही थी, कैस्पर कैस नाइन किससे जुड़ा हुआ है, तो यहाँ पर जो है वो किससे जुड़ा हुआ है, ये कैस्पर कैस नाइन तकनीक जो है वो जीन संपादन यानी कि जीन एडिटिंग से जुड़ी हुई है, ये बात याद रखिए। क्यों बता रहा हूं मैं स्पेशली, क्योंकि खास तौर से ध्यान रखना है आपको, क्यों याद रखना है, नोबेल पुरस्कार मिला है इस तकनीक को, किसमें मिला है नोबेल प्राइज, नोबेल पुरस्कार किसमें मिला है, रसायन विज्ञान। नोबेल पुरस्कार रसायन विज्ञान का इस तकनीक को मिला था। जीन एडिटिंग यानी कि पूरी तरीके से किसी भी व्यक्ति के डीएनए में सुधार करना हो, डीएनए को बदलना हो, परिवर्तित करना, इस तरीके से इस टेक्निक का इस्तेमाल किया जा सकता है। और ये बहुत ही कारगर है। इससे इतना तक डर है कि मतलब आगे भविष्य में शायद पहले से आप अपने कोई अनुवांशिक बीमारियां हैं उनको दूर करने में, बहुत सारी बीमारियों का इलाज करने में इसकी सहायता से किया जा सकता है। ये बहुत ही क्रांतिकारी तकनीक है। क्या नाम है? कैस्पर कैस नाइन तकनीक। किससे जुड़ी है आपको याद होना चाहिए। कारण बता रहा हूं, मैंने जैसा बताया पिछले साल 2020 का नोबेल पुरस्कार किसमें, रसायन विज्ञान का यानी कि केमिस्ट्री का नोबेल पुरस्कार किसको मिला था? जीन एडिटिंग तकनीक विकसित करने के लिए वैज्ञानिकों को मिला था। और कौन सी तकनीक विकसित की है उनने? कैस्पर कैस नाइन तकनीक विकसित की है। इसीलिए हाँ बिल्कुल सुनील जैसा बता रहे हैं, ह्यूमन एम्ब्रियो यानी कि जो गर्भाशय में शुरुआत में ही जो सेल होते हैं उनके अंदर किसी तरीके की, जैसे फॉर एग्जांपल इसका एक बहुत कारगर और अच्छा आ, काम बताता हूं। जैसे उदाहरण से कुछ अनुवांशिक बीमारियां होती है जो माता पिता में रही है या पीढ़ियों से उस परिवार में चलती आ रही है, तो उसमें उस बीमारी को, अनुवांशिक बीमारियों का कोई इलाज नहीं होता है। उन बीमारियों में कभी कभार इंसान को पूरे जीवन भर अपनी उस समस्या से निपटना ही पड़ता है। मान लीजिए किसी किसी की बीमारी होती है, जैसे ह्यूमन मतलब उसकी ब्लड जो होता है वो गाढ़ा हो जाता है, उनको बार बार उनकी जरूरत जो है वो ध्यान रखने वाली पड़ती है। तो ये जो है वो इनको मिला था रसायन विज्ञान के लिए। सुनील कह रहे हैं बायोलॉजी से है ये, बात ये है कि सुनील बायोलॉजी का जो नोबेल पुरस्कार यानी कि मेडिसिन का नोबेल पुरस्कार है वो मिला था हेपेटाइटिस सी के लिए। याद रखो, बात सही कह रहे हो आप कि ये है बायोलॉजी से, बट इस बार का अगर आप नोबेल पुरस्कार के बारे में पढ़ोगे तो उसमें लिखा हुआ है कि ये केमिस्ट्री के लिए इसलिए दिया जा रहा है क्योंकि इसकी जो केमिस्ट्री है उसको समझना और उसको कॉपी करके इस तकनीक को इंसानों के लिए लागू करना, उस चीज के लिए ये पुरस्कार दिया जा रहा है। चाहे ये बायोलॉजी से हो, बट बायोलॉजी अपने आप में केमिस्ट्री होती है, ऐसा इन्होंने नोबेल पुरस्कार के उसमें लिख के दिया। ये नोबेल पुरस्कार केमिस्ट्री के लिए मिला था, बायोलॉजी यानी मेडिसिन का नोबेल पुरस्कार हेपेटाइटिस सी के लिए मिला था, और फिजिक्स यानी कि जो ये भौतिकी का नोबेल पुरस्कार है वो मिला था ब्लैक होल की स्टडी के लिए। 2020 में जो जो मिले थे वो आपको जरूर याद रखने होते हैं, ठीक है। तो जैसा मैंने कहा कोई अनुवांशिक बीमारी होती है तो उसको ठीक कर सकते हैं, जैसे किसी का खून जो है वो उसमें सिकल स्लैग एनीमिया एक कहा जाता है कि खून का जो ब्लड सेल होता है उसका आकार ही बदल जाता है, विकृत हो जाता है। ये अनुवांशिक बीमारी होती है, इसका कोई इलाज नहीं है। हेरिडिटी बीमारी होती है, ये जेनेटिक बीमारी होती है, तो इसका इलाज इस तरीके से हो सकता है। कैंसर वगैरह का भी इलाज शायद फ्यूचर में इस चीज से संभव है। और ये तकनीक कहीं ना कहीं कारगर रही है जो अभी कोरोना वायरस की वैक्सीन वगैरह रही है उनमें। तो एनीवेज इसी के साथ में जो है वो ये ध्यान रखिएगा, केमिस्ट्री का नोबेल प्राइज किसे मिला, कैस्पर कैस नाइन तकनीक को मिला है। इसी के साथ में जो है वो आज की क्लास को यहीं पे समाप्त करूंगा। मिलूंगा सुबह आठ बजे मंडे को आप लोगों को, ठीक है। Thank you all.